हेलो Dosto Namskar, हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी दोस्तों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों इस video में हम आपको बताएंगे लंगोट की Cutting और उसकी सिलाई। जैसा कि आप जानते हैं कि लंगोट बहुत पहनने में बहुत काम आता है और कई बीमारियों से लोगों को बचाता है और खेल कूद में भी मतलब ये चोट और घाव लगने से भी, भी सुरक्षा करता है। लंगोट अक्सर जिसको हाइड्रोसील होता है वो लोग भी पहन सकते हैं, बांध सकते हैं। और जो बच्चे हैं अठारह बीस साल के जो दौड़ लगाते हैं, सेना में भर्ती होना चाहते हैं या और जो मतलब जॉगिंग या दौड़ लगाते हैं, उनके लिए पहनने में लंगोट बहुत किफ़ायती होता है। तो आइए जान लेते हैं कि लंगोट कैसे बनाते हैं और इसकी Cutting और सिलाई कैसे होती है। तो जैसा कि इसके लिए आपको एक मीटर कपड़े चाहिए लंगोट बनाने के लिए, और कपड़े कॉटन के होने चाहिए। कलर चाहे जो भी हो, आप अपने मनपसंद से कलर ले सकते हैं। तो जैसा कि हमने एक मीटर कपड़ा लिया हुआ है, आप देख सकते हैं, और इसी में हम आपको लंगोट बनाने की जानकारी बताने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं ये जो कपड़ा है कॉटन का है, इसको हम आ, हमको इस इस साइड से ऐसा रखना है। इसकी पहले हम आपको Cutting बता देंगे, इसके बाद इसकी स्टिचिंग भी बताएंगे। तो जैसा कि इसकी लंबाई चौड़ाई आपको कितना रखना है, जैसा कि आप देख सकते हैं हमने ये इस तरह से रखा हुआ है। अब हमको अगर किसी का लंगोट बनाना है, चाहे किसी का भी किसी साइज़ का भी बनाना है, तो सबसे पहले उसके कमर की लंबाई आपको लेना है। और इसकी लंबाई जो है वो चौदह इंची से पंद्रह इंची या तेरह इंची तक आप रख सकते हैं। तो इसकी अब जैसा कि अगर कमर किसी का बत्तीस इंच है या चौंतीस इंच है या छत्तीस इंच है, तो उसी हिसाब से आप बना सकते हैं। तो जैसा कि जिसके जिसके लिए हमें लंगोट बना रहे हैं उसकी कमर चौंतीस इंच है, तो चौंतीस इंची हमने इस तरह से हमको इसका मेजरमेंट मिला लेना है। आप देख सकते हैं कि चौंतीस इंची, तो इसमें दो इंची हमको प्लस करना है, छत्तीस इंची इसको हमको इसकी जो है चौड़ाई हमको लेना है। तो हम यहाँ छत्तीस इंची पे इसको यहाँ से निशान लगा देते हैं, इस तरह से ऐसा आप निशान लगा देते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये जो ये कोना वाला भाग है, ये कॉर्नर वाला भाग है, ये जो ये वाला भाग ये आसन की साइड में जाएगा, और ये जो चौड़ा वाला भाग है इसकी जो है वो कमर के भाग में जाएगा। तो अब इसको क्या करेंगे, हम इसको यहाँ से घड़ी कर लेते हैं ऐसे।
अब इसको हमको एक बार फिर से देख लेना है कि इसकी कमर की जो चौड़ाई है वो कितनी आ रही है। छत्तीस इंच है तो चौंतीस इंच है तो हमको छत्तीस इंच लेना है। तो इस तरह से हमको इसको ले लेना है। अब यहाँ से भी आपको ये भाग भी मिला लेना है कि यहाँ कितना आ रहा है। जैसा कि सत्ताईस इंच आ रहा है तो ये भाग भी सत्ताईस इंची आना चाहिए। तो इसको थोड़ा सा हम इसको क्रॉस कर देते हैं। तो इस तरह से इसको बरोबर से रखना है आपको। तो अब इसको हम यहाँ से कटिंग कर देते हैं। इसको यहाँ से आपको कटिंग कर लेना है। तो ये हमने लंगोट की कटिंग कर दिया है, आप देख सकते हैं ये वाला भाग, ये आप देख सकते हैं कि ये मतलब तीन भाग में कटा हुआ है। ये जो चौड़ा वाला भाग है ये कमर का साइड है और ये नीचे वाला आसन का भाग है। तो अब इसमें हम आसन की पट्टी कटिंग करेंगे। आसन की पट्टी कटिंग आपको करना है, जितना आपको इसका भी ध्यान देना है आपको यहाँ, जैसा कि जो हम बता रहे हैं उसी तरफ से आपको कटिंग करना है। तो जैसा कि आप ये देख सकते हैं कि आसन पट्टी जो है, अगर किसी को हाइड्रोसील होता है, अगर किसी को हाइड्रोसील है, अगर आप उसके लिए लंगोट बना रहे हैं तो आपको इसकी आसन की पट्टी के लगभग आपको सात इंची से लेकर के आठ इंची तक रखना है। अगर नॉर्मल इंसान के लिए, आदमी के लिए बना रहे हैं लंगोट, तो आप उसके लिए छः इंची से सात इंची आपको रखना है इसकी चौड़ाई, और लंबाई इसकी एक मीटर रखना है, यानी चालीस इंच आपको रखना है। तो फिलहाल इसको हम आठ इंच पर कटिंग कर देते हैं, हम सात इंची इसकी चौड़ाई रखते हैं। तो यहाँ से हम इसको काट के सीधा सीधा कटिंग कर लेना है। लंगोट कटिंग करना बनाना बहुत ही आसान है, यह एक छोटा बच्चा भी बना लेगा जिसको थोड़ी बहुत सिलाई आती है। तो देख सकते हैं कि ये आसन का पट्टी हमने निकाल लिया है। अब अगर आपको कपड़े कम पड़ रहे हैं तो आप इसमें ज्वाइंट भी कर सकते हैं, इसी इसके इतना चौड़ाई हिसाब से आप इसमें बढ़ा सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो बाकी जो कपड़े बचे हैं इसमें आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं आसन पट्टी में, बाकी के लिए नाड़ी के लिए आप निकाल सकते हैं। तो ये थी कटिंग, तो हमने कटिंग कर लिया। अब हम आपको इसकी स्टिचिंग बताते हैं। चलिए हम अब चलते हैं सिलाई की मशीन पर, वहाँ आपको इसकी स्टिचिंग बताते हैं कैसे बनाना है इसको, इसको आपको कैसे स्टिच करना है। जबकि लंगोट बनाना बहुत आसान है। इसमें ये जो आसन पट्टी है, इसमें अगर आपको दोनों बाजू किनारियाँ नहीं है तो इसमें आप इसको बॉर्डर पे दोनों सिलाइयाँ कर लीजिए ताकि ये इसके सूते निकले नहीं। तो ये आसन पट्टी हो गया। और ये जो लंगोट है ये हमने जो कटिंग करके बताया आपको, तो इसको भी दोनों बाजू से आपको सिलाई कर लेना है ताकि इसके सूते निकले नहीं। तो फिलहाल हम इसको दोनों बाजू से दोनों बाजू साइड में सिलाई कर लेते हैं। जो ऊपर वाला भाग है, कमर वाला भाग है, इसको भी आपको सिलाई नहीं करना है, केवल दोनों साइड में ही आपको सिलाई कर लेना है। तो आपको इस तरह से इसको किनारी फोल्ड कर लेना है और इसको इस तरह से सिलाइयाँ कर लेना है, दोनों बाजू किनारी सिलाई एकदम इस तरह से आप सिलाइयाँ कर लीजिए।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने दोनों बाजू सिलाई कर लिया है। अब इसमें क्या करना है, आपको आसन पट्टी को लेना है। तो इसको इस तरह से इसको आपको रखना है इस साइड में, तो आपको मिला लेना है। इसका जो है इसके ये जो सेंटर वाला भाग है इसको सेंटर में मिला लीजिए। इस तरह से ऐसा नाखून से आप इसको सेंटर के निशान लगा लीजिए। और ये इसका जो पॉइंट है लंगोट का, ये इसके सेंटर में आना चाहिए। तो और यहाँ इसको बरोबर ये पॉइंट दोनों दोनों मिला कर रखना है ताकि ये दोनों सेम सेम आ जाए। तो इस तरह से आपको यहाँ से सिलाई शुरू करना है। तो यहाँ से आप जाएंगे तो इस तरह से आपको सेंटर में सिलाइयाँ यहाँ मिलानी है आपको। तो यहाँ आपको घुमा फिरा करके इस तरह से आपको सिलाइयाँ करनी है और इसको इस तरह से बंद करना है आपको। नीचे देख लेना, नीचे वाला भाग भी आपको सिलाई होना चाहिए उसमें। तो अब यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ जो जो हमने सिलाइयाँ की है करी है, तो यहाँ से आपको इस तरह से फिर इसी तरह से आपको कई सिलाइयाँ यहाँ मारनी है। तो यहाँ से घुमा फिरा करके इस तरह से। तो हमने आपको एक इसका एक एग्जाम्पल के तौर पे बताया है। तो आपको इस तरह से कई सिलाइयाँ यहाँ मार लेनी है, क्योंकि आसन का भाग होता है मेन, ये जो आसन में बैठेगा वही इसको स्ट्रेचेबल करता है, मतलब यहाँ मजबूत होना चाहिए। तो हमने इस तरह से इसको बैठा लिया है, आप देख सकते हैं। अब हमको क्या करना है, यहाँ साइड में ऊपर नाड़ी लगाना है। तो हमको यहाँ दो नाड़ियाँ लेना है। नाड़ी की लंबाई जो है वो चालीस इंची होना चाहिए, ताकि कमर में दो भाग इसको, दो राउंड इसको बांधा जाता है कमर में, ताकि नाड़ी छोटा ना पड़े। तो अब आपको यहाँ से फोल्ड करके इसको नाड़ी को यहाँ से में अटैच करना है इस तरह से। और यहाँ कई बार सिलाइयाँ मार के आपको मजबूत कर लेना है। तो इस तरह से यहाँ दो तीन बार सिलाइयाँ रिवर्स करें। इसके बाद यहाँ से सिलाइयाँ फिर चालू करते जाइए। तो इस तरह से आप।
तो अब आपको यहाँ इस साइड में भी आपको दूसरी नाड़ी लेना है और आपको यहाँ इसमें अटैच कर लेना है इस तरह से। और यहाँ भी कई सिलाई आप कर लेनी है ताकि ये मजबूत हो जाए। तो इस तरह से आप नाड़ी को अटैच कर सकते हैं। हमने दोनों बाजू नाड़ी अटैच कर दिया है, आप देख सकते हैं। तो इस तरह से आप एक अच्छे से लंगोट की सिलाई कर सकते हैं बड़ी आसानी से। लंगोट बनाने बहुत आसान है। ये ऊपर का कमर का भाग है ताकि ये दोनों साइड से कमर कमर में बांधा जा सके। और ये आसन वाला भाग हो गया और ये आसन पट्टी हो गई। तो इस तरह से आप इसको बड़ी आसानी से लंगोट बना सिलाई कर सकते हैं। तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप ये लंगोट की कटिंग और सिलाई दोनों आप सीख गए होंगे। कोई दिक्कत हो, अगर कोई कमेंट है तो आप हमें ज़रूर कर सकते हैं, इसके लिए हम आप, आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। हमारे चैनल पे बहुत सारी वीडियो अपलोड है सिलाई की, कटिंग की, सिलाई स्टिचिंग की, तो जेंट्स और लेडीज़ दोनों की। तो आप हमारे चैनल पे विजिट कर सकते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो पसंद आया हो तो शेयर लाइक ज़रूर करिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।